अध्याय 15 आर्थिक क्रियाओं की समझ आर्थिक क्रियाएं हमारे आसपास के लोग अपनी आवशक्ता की पूर्ती के लिए विभिन्न प्रकार के काम करते हैं कहीं कहीं इन कारियों से वस्तों का उत्पादन होता है जैसे बास की टोकरी बनाना, कपड़ा बुन्ना, खेत में फसल उगाना या कारखाने में सीमिन तयार करना आदी दूसरी और कई अन्य कारियों द्वारा लोगों को सुविधा या सेवा प्रदान की जाती है उदाहरन के लिए किराना व्यापारी सेवा प्रदान करता है या सेवा प्रदान करती है यह कारियों वह सेवा भावना वाला कारिय नहीं है जो हम बिना पैसे के अपेक्षा से करते हैं यहां सेवा खरीदी जाती है वस्तू की तरह यहां भी पैसे चुका कर लोग किसी सुविधा या सेवा को खरीदते है इन में से अधिकांश क्रियाएं ऐसी हैं जिनके लिए हम धन का लेंदेन करते हैं कुछ ऐसे भी क्रियाएं हैं जहां वस्तूं एवं सेवाओं को प्राप्त करने के लिए धन का लेंदेन नहीं करना पड़ता है इनके बारे में आप इसी अध्याय में आगे पढ़ेंगे सूची क्रमांक 1.1 पहला, किसान द्वारा अनाज उगाना एवं बेचना दूसरा, मिट्टी से मटके बना कर बेचना तीसरा, वैपारियों द्वारा उत्पादित सामागरी को खरीदना या बाजार में बेचना चौथा, स्कूल में सिक्षक द्वारा विध्यार्थियों को पढ़ाना पाचवा, दुकान लगाकर बिस्किट वर नमकीन बेचना चौथा, बढ़ाई द्वारा फनीचर बना कर बेचना साथवा, कार खाने द्वारा कागज बना कर बेचना आठवा, जंगल से शहदे कत्र करना एवं बेचना नौवा, कोसे से धागा तयार कर साड़ी बनाना एवं बेचना 10. मशली पालन करना एवं बेचना 11. एक कमपनी द्वारा बॉक्साइट का खनन करना एवं दूसरी कमपनी को बेचना उपरियुक्त सूची को देखने से स्पस्ट है कि लोग अलग-अलग आर्थिक क्रियाओं में लगे हुए हैं इन्ही आर्थिक क्रियाओं से उनकी आवशक्ताओं की पूर्ति होती हैं वस्तों और सेवाओं का उत्पादन, धन, मुद्रा की प्राप्ति और विभिन आवशक्ताओं की पूर्ति करने वाली सभी क्रियाओं आर्थिक क्रियाओं कहलाती हैं अर्थ वेवस्था के शेत्र СECTOR OF THE ECONOMY विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं किसी ना किसी क्षेत्र विशेश से समबन्दित होती है उत्पादन के आधार पर आर्थिक क्रियाओं को हम निश्चिश शेत्र, शेत्रक या सेक्टर में वर्गिकृत कर सकते हैं इन्हें क्रिशी शेत्र, उद्योक शेत्र एवं सेवक शेत्र में विभाजित किया गया है ऐसा करने से इन शेत्रों का भारत में कुल उत्पादन में योगदान आसानी से ग्यात किया जा सकता है पहला कृषी एवं संबंधिक शेत्र, Agriculture and Allied Sectors इस शेत्र में उत्पादन की प्रक्रिया मुख्यता प्रकृती पर निर्भर होती है इसमें प्राकृतिक प्रक्रियाओं एवं संसाधनों का उप्योग किया जाता है इसमें विभिन प्रकार की फसलें जैसे धान, गेहु, मक्का, बाजरा, कपास, आधी का उत्पादन किया जाता है कृषी से संबंधिक शेत्र में वनोपज भी आती है उनसे हमें फल, जड़ी बूटिया, फूल, गोंद, शहत, सहित कई उप्योगी वनस्पतियां प्राप्त होती है इसे प्रकार अनिक शेत्रों में पशुपालन, मत्सेपालन जैसे शेत्र भी सम्मलित होते हैं दूसरा, उद्योग शेत्र, इंडुस्ट्रियल सेक्टर उत्पादन करते हैं, जैसे बास को विनिर्मित का टोकरी बनाना, गन्ने से गुड़ बनाना, चम्रे से जूता बनाना, चूना पथर से सिमिन्ट बनाना, आदी उद्योग का अध्यन, मुख्य रूप से कुटरुद्योग, सुक्षमुद्योग, लगुद्योग, मध्यमुद्योग, एवं व्रिहद उद्योग के रूप में किया जाता है घरों में बहुत छोटे पैमाने और अधिकतर परिवार के सदस्यों से की जाने वाली वस्तों के उद्पादन को हम कुटरुद्योग के श्रेणी में रखते हैं कुटरुद्योगों के तुल्ना में लगुद्योगों में श्रेमिकों की संख्या और पूंजी की मात्रा अधिक होती है इन में कुछ छोटी या मध्यम मशीनों का उप्योग करके उद्पादन किया जाता है जैसे धान मिल, छपाई कारखाना, इडभठा वा छोटे कलपूर्जों को बनाने वाला कारखाना ऐसे उद्ध्योग लगुद्योगे की श्रेणी में आते हैं रिहद्ध्योग में लगुद्योगों की अपेक्षा और भी ज्यादा पूंजी और संसाधनों का उप्योग किया जाता है वस्तू का उत्पादन बड़े कारखानों में होता है जिसके लिए बड़े संख्या में श्रम्योगों की आवशक्ता होती है सिमेंट एवं इस पाद के कारखाने इसके उदाहरन है